गंजापन यानी कि बॉलनेस, हर घर में आज के डेट में कोई ऐसा व्यक्ति है जिनके बाल नहीं है और वो गंजेपन के शिकार है। वो तरह तरह के खर्चे कर चुके हैं, ऑयल लगा चुके हैं, पीआरपी सेशन ले चुके हैं, medicine खा चुके हैं, उसके बावजूद उनके बाल वापस नहीं आते हैं। नमस्कार दोस्तों, welcome to hair transplant India. मैं आपका दोस्त भूपेंद्र राजपूत आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों ये सारी चीज़ें मैंने भी फेस की थी छः साल साढ़े छः साल पहले, इसलिए आज ये वीडियो बना रहा हूँ। ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और पूरी बातें मेरे समझिएगा। दोस्तों आपने तरह तरह की medicine यूज़ की होगी, हाँ बोलिए, उसके साथ साथ आपने पीआरपी और बहुत सारी गोलियां भी यूज़ किया होगा, उसके बावजूद आपके बाल आपको वापस नहीं मिले होंगे, ये सच्चाई है। दोस्तों इसका एक ही मात्र ऑप्शन है Hair Transplant, जो मैंने भी करवाया है और आज मैं उसी के बारे में आपको जानकारियाँ देने वाला हूँ। आप खर्च के बारे में सोचते हैं, आप क्लिनिक के बारे में सोचते हैं, आप रिजल्ट के बारे में सोचते हैं और आपको सोचते सोचते सालों बीत जाते हैं और आप Hair Transplant नहीं करवा सकते। बाकी सब चीज़ों को साइड कीजिए और एक बहुत सरल तरीका बताता हूँ आपको अच्छे रिजल्ट पाने का। पहले दोस्तों मैं आपको आज कुछ रिजल्ट दिखाने वाला हूँ जो यूट्यूब पर मैंने डाले हुए हैं, वो आप देख के समझ जाइए, क्योंकि ये सारे रिजल्ट मैंने ही दिलाए हुए हैं सारे पेशेंट को। सबसे पहले ये कुछ रिजल्ट है, इस पे आप देख लीजिए। दोस्तों ये सारे रिजल्ट आप देख रहे हैं, ये सारे रिजल्ट एक ही क्लिनिक के हैं, जो क्लिनिक है पूना महाराष्ट्र में, सिक्योर Hair Transplant clinic का नाम है, जिसे आप यूट्यूब पर भी जाके देख सकते हैं, फेसबुक पर भी जाके देख सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी जाके देख सकते हैं और गूगल पर भी आप देख सकते हैं ये सारे के सारे रिजल्ट। दोस्तों जितने सारे रिजल्ट मैं ये आपको शो कर रहा हूँ, ये मैंने खुद इस चैनल पे डाले हुए हैं। अगर आप मुझे सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ये पूरा का पूरा वीडियो में दिख जाएगा, जाके देख सकते हैं और पूरी डिटेल ले सकते हैं। जितने भी ये सारे आप रिजल्ट देख रहे हैं, इन्होंने कोई पीआरपी नहीं ली है, कोई गोलियां नहीं ली है, कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा अपने बालों के ऊपर नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ Hair Transplant करवाया है। दोस्तों जो सबसे आसान तरीका है एक अच्छा रिजल्ट पाने का, वो है अच्छी बेस्ट Hair Transplant करवाना। Hair Transplant करवाना सिर्फ नहीं, डेंसिटी के साथ Hair Transplant करवाना है, यानी कि घनत्वपन के साथ Hair Transplant करवाना। दोस्तों आपने डेंसिटी तो बहुत सारी देखी होगी, लेकिन आज मैं इस चैनल पे, इस वीडियो में जो दिखाने वाला हूँ, आपको मल्टीपल डेंसिटी दिखाने वाला हूँ जो इसी क्लिनिक से करके गए हैं।
कुछ कम ग्राफ्ट्स के, कुछ ज़्यादा ग्राफ्ट्स के, कुछ हाई डेंसिटी, कुछ फुल ऑफ डेंसिटी, बहुत सारी डेंसिटी। तो आइए वो भी वॉच कर लेते हैं। वीडियो पूरा देखिए, अंत तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। ये सारी आप डेंसिटी देख सकते हैं। जितने भी ये डेंसिटी आप देख रहे हैं, नीडल टेक्निक से इसे ग्राफ्टिंग किया गया है और एफ यू ई टेक्निक से ग्राफ्ट निकाले गए हैं। जितने भी डेंसिटी आप सामने देख रहे हैं दोस्तों, यही डेंसिटी आपके एक अच्छा रिजल्ट लाने में मदद करता है। दोस्तों, आप कितनों भी बड़े से बड़े क्लिनिक में Hair Transplant करवा लो, कितनों भी बड़े से बड़े डॉक्टर से Hair Transplant करवा लो, अगर आपके Hair Transplant में डेंसिटी यानी कि घनत्व पर नहीं है, पास-पास ग्राफ्ट नहीं लगाए गए हैं, अच्छे से ग्राफ्ट नहीं लगाए गए हैं, सही एंगल से ग्राफ्ट नहीं लगाए गए हैं, तो आपके रिजल्ट आपको अच्छा नहीं मिल सकता। साथ ही साथ आपको पीआरपी भी लेना पड़ सकता है, medicine भी लेना पड़ सकता है और आपको एक्स्ट्रा खर्चा भी करना पड़ सकता है अगर आपके Hair Transplant में डेंसिटी नहीं है तो। अगर आपकी डेंसिटी ऐसे ही मिलती है, आपको अच्छा डेंसिटी मिलता है, बहुत प्रॉपर डेंसिटी मिलती है, तो आपको पीआरपी, medicine और कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने आज 500 प्लस वीडियो शो की है इस चैनल पे, और जिसमें आप रिजल्ट, रिव्यू, डेंसिटी सिर्फ इनके ही वीडियो पर गए। मैं अलग-अलग बातें नहीं करता, क्योंकि सिक्योर Hair Transplant clinic से मैंने भी Hair Transplant करवाया था और आज तक मैं जो भी आपको रिज़ल्ट, आपकी चीज़ें शो करता हूँ यूट्यूब पर, वो सारे एक ही क्लिनिक की होती है, क्योंकि मैंने यहाँ से Hair Transplant करवाया, इसके बारे में पूरी डिटेल मैं देता हूँ। तो आपको ये सिंपल सी बात मैं समझाना चाहता हूँ कि आपके सरल से तरीके हैं, सिर्फ और सिर्फ ऐसे क्लिनिक से Hair Transplant करवाइए जिनकी डेंसिटी अच्छी होती है। उसके बाद आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको पछताने की ज़रूरत नहीं है। और मैं आपको यकीन दिला सकता हूँ कि सिक्योर Hair Transplant clinic के अलावा आपको ऐसी डेंसिटी, ऐसा रिजल्ट जो मैंने शो किया है, आपको कोई नहीं दे सकता। I hope दोस्तों, अगर आपके बाल झड़ गए होंगे, आपके बाल झड़ रहे होंगे, या फिर आपके बाल पूरी तरीके से चले गए होंगे, तो आप सिर्फ और सिर्फ Hair Transplant करवा के अपने बाल पा सकते हैं। Medicine या फिर कोई ऑयल या फिर कोई ऐसी चीज़ें लगा लगा के अपने बालों के ऊपर अपने पैसे वेस्ट मत कीजिए। <laughs> बाकी आप समझदार हो। दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो जानकारी आपको कैसा लगा मुझे आ, मेरे वीडियोस पे कमेंट करिए, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नए पेशेंट के साथ, एक नए रिजल्ट के साथ। तब तक बने रहिए मेरे साथ।